ਹਾਏ, ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ? ਸੰਡੇ ਠੀਕ ਜਾ ਰਿਹਾ? ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਡਾਕਟਰ DR NAVNEET KALRA। ਤੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅੱਜ ਵੈਕਸੀਨ ਦੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ को आपकी कुछ अपडेट लाया हूँ। आ जाता हूँ सीधा हिंदी में, पंजाबी बहुत लोगों को नहीं आती है और बहुत सारी वैक्सीन से रिलेटेड न्यूज़ हैं, ध्यान से सुनिएगा। पहली न्यूज़ है कि यूएस अमेरिका ने फाइज़र को इमरजेंसी यूज़ के लिए अप्रूवल दे दिया है। चलो जी, बहुत अच्छी बात है, आपको तो बहुत ज़रूरत थी, सबसे ज़्यादा केसेज ही यूएस में, नंबर एक। नंबर टू, एस्ट्राजेनेका के जो आ, की जो वैक्सीन है वो मास वैक्सीनेशन के लिए फर्स्ट हाफ में आएगी अगले साल 2021 के फर्स्ट हाफ में मास वैक्सीनेशन के लिए आएगी, मतलब जनरल यूज़ के लिए आएगी। इमरजेंसी यूज़ तो जनवरी में ही शुरू हो जाएगा ऐसा लग रहा है, लेकिन पूरी तरीके से वो फर्स्ट हाफ में आएगी, है ना? है नहीं खुशखबरी? <laughs> पता नहीं खुशखबरी है, ये खबर है, ये खबरी है ये। ये थी एस्ट्राजेनेका की वैक्सीन के बारे में। फाइजर का मैंने आपको बता दिया। केरला ने बोला जी हम सबको फ्री में देंगे वैक्सीन, बहुत अच्छी बात है भाई। ये नाड़ ले ले पिल्ले सब बहुत अच्छी बात बताई आपने कि अब मुझे आती नहीं, वो थोड़ी बहुत आती है नाड़ नीले, कोशिश करूँगा सीखने की मलयालम, ठीक है। आ, ये है केरला से आ, अच्छी न्यूज़ की उन्होंने बोला जी हम फ्री में देंगे, बहुत अच्छी बात है जी। अब आते हैं कि zydus की, zydus की एक गुड न्यूज़ आ रही है। zydus Cadila जो हमारी बना रही है जाइकोव डी करके वैक्सीन, ये एक अलग डिफरेंट टाइप की वैक्सीन है क्योंकि ये ज़्यादातर आरएनए बेस्ड वैक्सीन है, तो ये है DNA based vaccine, DNA plasmid vaccine अलग एक अलग टेक्नोलॉजी है। इसमें सबसे अच्छी बात क्या होगी कि इसके लिए टेम्परेचर मेंटेन नहीं करना पड़ेगा, इसको रूम टेम्परेचर पे भी हम रख पाएंगे। और ये कहाँ बन रही है? अहमदाबाद में। zydus Cadila की वैक्सीन जाइकोव डी ये बन रही है अहमदाबाद में। और ये सबसे अच्छी बात यही होगी कि इसको आप रूम टेम्परेचर पे भी रख सकते हो, ये ख़राब नहीं होगी, फ्रिज की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। दो से आठ डिग्री टेम्परेचर पे भी आप इसको रख सकते हो। अब गर्मी होगी तो ख़राब हो ही जाएगी, दो से आठ डिग्री टेम्परेचर चाहिए, लेकिन फिर भी बहुत स्टेबल वैक्सीन होगी। और अभी फेज़ टू ट्रायल ख़त्म हुए हैं, फेज़ थ्री ट्रायल में ये जाने वाली हैं, लेकिन हालांकि इनको उम्मीद है कि कुछ इमरजेंसी, हमें भी इमरजेंसी अप्रूवल मिल सकता है without going to phase three trial. तो ऐसा कुछ उम्मीद कर रहे हैं कि शायद इमरजेंसी यूज़ के लिए हमें भी फटाफट बुला लें कि कोई बात नहीं, आओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, आ जाओ, सब आ ही रहे हैं तो तुम भी आ जाओ, तुम कौन पीछे क्यों रहोगे। तो ये अहमदाबाद से गुड न्यूज़ थी। और एक गुड न्यूज़ और है, <laughs> कहते हैं दुश्मन का अगर नुकसान हो तो आपको खुश होनी चाहिए। तो यही है कि चाइना की जो साइनोफार्मा की एक वैक्सीन है जिसका कि कई जगह पे ट्रायल चल रहे हैं, तो पेरू, पेरू एक कंट्री है, पेरू, अबे पेलू नहीं, Peru Peru P E R U उन्होंने सस्पेंड कर दिया है इनका। वो बोलते हैं जी हमें नहीं चल, हमें नहीं करना, इसके साइड इफ़ेक्ट बहुत हैं तो चाइना का माल चाइना को वापस जाएगा। तो चाइना वालों की इसीलिए ना सुलगी पड़ी है बहुत बुरी तरीके से। अच्छी न्यूज़ है ना? <laughs> क्या दुश्मन दुश्मन का नुकसान हो तो हमें खुश होना चाहिए ना? है, वायरस भी तो खूब फैलाया तुम लोगों ने। क्या बात करते हो, क्या बात करते हो, क्या बात करते हो। तो मैंने सारे आपको आज आपको गुड न्यूज़ दे दी हैं। अब zydus की वैक्सीन की गुड न्यूज़ थी, बहुत सारी वैक्सीन थी। तो अब कुल मिला के कहानी ये है कि वैक्सीन शायद दो तीन हफ्तों में, चार हफ्तों में हमारे सामने होगी। और इमरजेंसी यूज़ के लिए आपको पता ही है कि पहले किसको लगेगी, पहले मुझे लगेगी, मैं डॉक्टर हूँ। <laughs> कोविड हो चुका है यार अब। और एक चीज़ मैं और बताना चाहता हूँ कि वैक्सीन के विरोध में एंटी वैक्सीन ग्रुप बने हुए हैं और कोई बाबा जी भी हैं जो बोल रहे हैं कि ये वैक्सीन आपकी पॉपुलेशन को ही ख़त्म कर देगी, पॉपुलेशन कंट्रोल करने के लिए वैक्सीन लगाई जा रही है। मतलब ऐसे ऐसा दिमाग का दही कर रखा कुछ लोगों ने, जो सरकार इनको अंदर क्यों नहीं करती, मैं तो यही समझ से बाहर है। इतना छूट ही क्यों दे रखी है? ये भी टुकड़े टुकड़े गैंग हैं मेडिकल के, मैं आपको बता रहा हूँ। ये टुकड़े टुकड़े गैंग हैं मेडिकल मेडिकल लाइन के, जो वैक्सीन के विरोध में इस तरह से बोलते हैं कि आपकी पॉपुलेशन ही ख़त्म कर देगी। तो कुछ धर्म के लोग तो लगवाएंगे नहीं, <laughs> वो तो पहले ही मना करते हैं, हम तो वैक्सीन में विश्वास ही नहीं करते। कुछ लोग कुछ लोग कहते हैं, कुछ कुछ रिलीजन के लोग ये बोलते हैं कि हम तो लगवानी नहीं हमने वैक्सीन। ठीक है, देखो वैक्सीन किसी को भी फोर्स नहीं की जाएगी कि आप वैक्सीन लगवाओ, आपको लगवानी है लगवाइए, नहीं लगवानी ना लगवाइए। लेकिन इस तरह के भ्रम जो फैला रहे हो कि आपकी पॉपुलेशन कंट्रोल करने के लिए वैक्सीन आ रही है, पैसा बनाने के लिए वैक्सीन आ रही है, इस तरह की जो फालतू की बकवास ये मेडिकल बाबा टाइप के लोग कर रहे हैं, मैं नाम नहीं लूँगा, सबको पता कौन है वो, तो सरकार क्यों नहीं एक्शन लेती इनके खिलाफ? क्या प्रॉब्लम है? क्या इस तरह से तो कोई भी आगे कुछ भी बोलता रहेगा और लोगों को, क्योंकि लोगों को भड़काना, लोगों को गलत डायरेक्शन में ले जाना भी एक अपराध है, इसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। मैं ये डिमांड करता हूँ सरकार से कि इन बाबाओं के खिलाफ जो मेडिकल बाबा हैं, एक तरह के टुकड़े टुकड़े गैंग हैं, एक तरह के ये मेडिकल नक्सलवाद के <laughs> ग्रुप के गैंग हैं, इनको ज़रूर चिन्हित किया जाए और इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करनी चाहिए। Thank you very much. और अब जिसको मुझे गाली देनी हो उन बाबाओं के चेलों ने दे दो, जी भर के दो गाली। गाली दे के भी तो इंसान की इम्यूनिटी बढ़ जाती है ना, मेरी भी इम्यूनिटी थोड़ी बढ़ जाएगी, दे दो गाली, मैंने क्यों बढ़ता है, आप तो दिल्ली वाले हैं, अब ऐसे भी हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। Thank you very much. आपका अपना DR NAVNEET KALRA। और जाते जाते इतना ही बोलूँगा कि भाई ये वैक्सीन जब भी आएगी, अगले महीने आती है, कब आती है मुझे भी नहीं पता, ये बात है चंद हफ्तों की, लेकिन मैं आपसे फिर बोलूँगा कि अपना अभी भी ध्यान रखिएगा, क्योंकि मंजिल के इतने पास आके ऐसा ना हो कि आप भटक जाएं और फिर दोबारा से किसी मुसीबत में फंस जाएँ, क्योंकि कोविड अभी गया नहीं है। जाते जाते भी कईयों को लेके जाएगा, मैं बार बार बोल रहा हूँ तो इसीलिए सावधान ज़्यादा रहें, क्योंकि अब मंजिल पास आ चुकी है, अब मत भटकिएगा, पूरा सावधानी रखिएगा। Thank you very much. आपका अपना डॉक्टर नवनीत कालरा, मोना भाई, एमबीबीएस।